हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep_Classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है स्कंदगुप्त नाटक के महत्वपूर्ण अंशों की व्याख्या। फ्रेंड्स, स्कंदगुप्त नाटक में जो महत्वपूर्ण अंश हैं वो बहुत सारे हैं, जिन्हें एक वीडियो में लाना पॉसिबल नहीं हो सकता, इसलिए मैंने इस टॉपिक को चार पार्ट में डिवाइड किया है। आप अभी जो वीडियो देख रहे हैं वो इस टॉपिक का part-1 है। बाकी के बाकी के अंश हम पार्ट टू, पार्ट थ्री और पार्ट फोर में लेकर आएंगे। यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। स्कंदगुप्त नाटक का जो पहला महत्वपूर्ण अंश है वह है अधिकार सुख कितना मादक और सराहनीय है। अपने को नियमित और कर्ता समझने की बलवती स्पृहा उसे बेगार कराती है। उत्सवों में परिचायक और अस्त्रों में ढाल से भी अधिकार लोलुप मनुष्य क्या अच्छे हैं। अहम जो कुछ हो, हम तो साम्राज्य के एक सैनिक हैं। चलिए अब हम इस अंश के प्रसंग को देखते हैं। स्कंदगुप्त नाटक के प्रथम अंक के प्रथम दृश्य से इस गद्यांश को लिया गया है। स्कंदगुप्त में अधिकार प्राप्त करने की लालसा नहीं है। वह एक वीर सैनिक की भांति केवल अपने कर्तव्य का पालन करना चाहता है। अधिकार लोभी व्यक्तियों की तुच्छ दशा का संकेत करते हुए युवराज स्कंद का कहना है कि अब हम इस अंश की व्याख्या देखेंगे। इसमें स्कंदगुप्त कहते हैं कि अधिकार पा लेने पर मनुष्य गर्वान्वित हो उठता है, जिसका परिणाम यह होता है कि वह अपनी तुलना में अन्य व्यक्तियों को अत्यंत दीनहीन समझने लगता है। अपने आप को सर्वशक्ति संपन्न, सर्वाधिक सुखी और सर्वोपरि मानता है। एक प्रकार का मद उसकी बुद्धि पर अज्ञान का आवरण सा डाल देता है, जिससे वह अपना मानसिक संतुलन खो देता है। उचित अनुचित का विचार भी छोड़ देता है, किंतु वास्तव में अधिकार सुख उसका निस्सार भ्रम ही होता है। वह स्वयं को नियामक समझकर राज्य और प्रजा के लिए कुछ नियम स्थिर करता है।
आत्म प्रदर्शन की भावना से प्रेरित होकर कृत्रिम कार्य श्रृंखला में फंस जाता है। अच्छे बुरे सभी प्रकार के कार्य करने को उद्यत हो जाता है। वह समझता है कि ऐसा करने में लोकहित का संपादन होगा, किंतु उसके मूल में मात्र महत्वाकांक्षा के और कुछ नहीं होता। युवराज स्कंद की दृष्टि से ऐसे व्यक्ति का महत्व उतना ही है जितना कि उत्सवों में सेवा कर्म करने वाले सेवकों और युद्ध के समय आघात सहने वाले ढालों का होता है। जैसे विवाह आदि उत्सवों के अवसर पर नौकर चाकरों के काम तो सर्वाधिक करना पड़ता है, किंतु यश नाम पात्र को भी नहीं मिलता और युद्धों में विजय का श्रेय अन्य अस्त्र शस्त्रों को मिलता है, जबकि सबसे अधिक आघात सहना पड़ता है ढालों को। ठीक उसी प्रकार अधिकार लोलुप व्यक्ति उत्तरदायित्व के भार से अच्छा बुरा सब कुछ करता है, किंतु फिर भी उसे तुच्छ दृष्टि से ही देखा जाता है। युवराज स्कंद इस विचारधारा को अपने चरित्र और शील के प्रतिकूल समझकर अपने चरित्र की उदात्तता का परिचय देते हुए कहता है कि उसे इससे क्या प्रयोजन, कोई पद प्राप्त करे अथवा यश प्राप्त करे, हमें तो अपना कर्तव्य निभाना है। हम तो साम्राज्य के एक छोटे से सैनिक हैं और निस्वार्थ भाव के साम्राज्य की सेवा करना ही हमारा उद्देश्य है। बात की जाए इस अंश की विशेषताओं की, तो इसकी पहली विशेषता है स्कंदगुप्त का मानसिक द्वंद्व इन पंक्तियों में मुखर है। दूसरा, स्कंद के चरित्र पर अच्छा प्रकाश पड़ा है। तीसरा, नाटक की कथा वस्तु अर्थात द्वंद्व प्रधान होगी, इसका भी निर्देश यहाँ दिया गया है। चौथा, दार्शनिक नाटककार की भौतिकता विरोधी प्रवृत्ति भी यहाँ स्पष्ट हुई है। इस नाटक का दूसरा महत्वपूर्ण काव्यांश है कविता करना अनंत पुण्य का फल है। इस दुराशा और अनंत उत्कंठा से कवि जीवन व्यतीत करने की इच्छा हुई। संसार के समस्त अभावों को संतोष कहकर हृदय को धोखा देता रहना, परंतु कैसी विडंबना, लक्ष्मी के लालों का भूभग और शोभ की ज्वाला के अतिरिक्त मिला क्या।
एक काल्पनिक प्रशंसनीय जीवन जो कि दूसरों की दया में अपना अस्तित्व रखता है, संचित हृदय कोश के अमूल्य रत्नों की उदारता और दारिद्र्य का व्यंग्यात्मक कठोर अट्टहास, दोनों की विषमता की कौन सी व्यवस्था होगी। मनोरथ को भारत के प्राखंड और बुद्ध पंडित को परास्त करने में भी सबकी प्रशंसा का भाजन बना, परंतु हुआ क्या? इस अंश के प्रसंग को देखें तो यह पंक्तियाँ जयशंकर प्रसाद के नाटक स्कंदगुप्त से ली गई हैं। इन पंक्तियों में मातृगुप्त अपनी कवि जीवन की कठिनाइयों और निराशा को व्यक्त करते हुए कहते हैं कि अब हम इस अंश की व्याख्या देखेंगे। वह कहते हैं कि ना जाने कितने पुण्यों के फल से कविता करने की शक्ति प्राप्त होती है। मैंने जब स्वयं को उस शक्ति से संपन्न पाया तो मेरे हर्ष का ठिकाना न रहा। कारण मुझे अपने कर्मों पर विश्वास ना था। मैं नहीं समझता था कि मैंने कभी इतने सत्कर्म किए होंगे कि मैं कविता करने में समर्थ हो सकूँ। अतः कवि जीवन मेरे लिए स्वप्निल मधुर जीवन के सिवाय और कुछ ना था। फिर भी कवि जीवन मुझे इतना रुचिकर प्रतीत हुआ कि मैंने कवि बनने का निश्चय कर लिया और कवि बन भी गया। किंतु क्या मैं सुखी बन सका? कवि जीवन के आरंभ से ही मुझे नाना प्रकार के अभाव सताते रहे, जिनके कारण मैं अपने जीवन में असंतुष्ट रहने लगा। अभावों को असंतोष कहकर अपने आप को बहलाता रहा। धनवानों ने मुझे सम्मान के स्थान पर अपमानित किया, मेरे जीवन को अत्यंत तुच्छ एवं दीनहीन समझा। मैं कवि के आदर्श के अनुरूप कल्पना लोक में विचरण करता रहा। जीवन और संसार की वास्तविकताओं से मुंह मोड़े रहा। फलतः मेरी कविता चातुरी पर अनेक लोगों ने प्रशंसा के पुष्प बरसाए, किंतु सच्ची सहानुभूति एवं गुणग्राहकता से वंचित ही रहा। इसे मेरा दुर्भाग्य ही समझना चाहिए। जो थोड़ी बहुत ख्याति मैंने अर्जित की वह काल्पनिक एवं मनोरंजन की वस्तु रही, उसमें किसी प्रकार का सारतत्व नहीं। मेरा सारा जीवन दूसरों की दया पर निर्भर रहा। मैं दूसरों की कृपा का अभिलाषी ही नहीं, वरन भिखारी बना रहा।
मेरे जीवन में दो विरोधी तत्व निवास करते हैं। एक और तो मेरा हृदय रूपी सागर असंख्य उदार भावरत्नों से परिपूर्ण है, दूसरी ओर मेरा जीवन निर्धनता, निदार और कष्टाक्षुण्ण व्यंगों से भी अभिशप्त है। इन दो विरोधी स्थितियों में समन्वय किस प्रकार संभव है? अपमान और निर्धनता के प्रकोप के सक्षम उदार भावरत्न कब तक अपना अस्तित्व बनाए रखेंगे? कविता द्वारा मैंने अपने हृदय के समस्त सात्विक उद्गार दूसरों को अर्जित कर दिए। यह मेरी अक्षय संपदा थी, परंतु बदले में मुझे समाज की अवहेलना, उपेक्षा और दरिद्रता ही मिली। मनोरथ जैसे दिग्गज बौद्ध पंडित को भी मैंने शास्त्रार्थ में पराजित किया, परंतु मुझे कोरी वाहवाही के और क्या मिला? धनवानों की वक्र दृष्टि और निर्धनता का प्रकोप मेरे जीवन पर ज्यों का त्यों ग्रस्त किए रहा। सारांश यह है कि प्रतिभा होते हुए भी उदारता आदि गुणों से संपन्न होने के बावजूद मुझे जीवन में दरिद्रता तथा अपमान ही मिला। बात की जाए इस अंश की विशेषताओं की, तो इसकी पहली विशेषता है पंक्तियों का विन्यास गद्य गीत की सी काव्यात्मकता एवं सरलता के लिए हुआ। दूसरा, प्रसाद जी ने मातृगुप्त के माध्यम से वर्तमान कवि जीवन की विडंबना की भी अत्यंत मार्मिक व्याख्या की। तीसरा, कविता करना अनंत पुण्य का फल है, यह सूक्ति बन गया है। स्कंदगुप्त नाटक का तीसरा महत्वपूर्ण अंश है कवित्व वर्णमय चित्र है जो स्वर्गीय भावपूर्ण संगीत गाया करता है। अंधकार का आलोक से, असत का सत से, जड़ का चेतन से और भ्रम जगत का अनंत जगत से संबंध कौन कराती है? कविता ही है ना। बात की जाए इस अंश के प्रसंग की, तो प्रस्तुत संदर्भ स्कंदगुप्त नाटक के प्रथम अंक के तीसरे दृश्य में विदूषक मुद्गल कवि मातृगुप्त से कविता का क्षेत्र छोड़कर वास्तविक जीवन में आने को कहता है। उसके प्रत्युत्तर में मातृगुप्त अपनी विवशता व्यक्त करते हुए कहता है कि अब हम इस अंश की व्याख्या देखेंगे।
व्याख्या, कविता ही तो मेरे जीवन का मूल आधार है। यदि काव्य रचना करना छोड़ दूंगा तो जीवन भार हो जाएगा। जिस प्रकार उदर की शुष्कता को शांत करने के लिए भोजन की अपेक्षा रहती है, उसी प्रकार हृदय की शुष्कता को शांत करने के लिए भाव और कल्पनाओं की अपेक्षा होती है। काव्यानंद व ब्रह्मानंद को सहोदर कहा गया है। उसमें एक प्रकार की अलौकिक अनुभूति सदैव विद्यमान रहती है। काव्य वर्णों से निर्मित एक चित्र के समान है, जिसमें कोमल भाव और संगीत प्रायः विद्यमान रहते हैं। काव्य अपार शक्ति अपने भीतर संजोए रखता है, कारण कवि अपनी दिव्य प्रतिभा और दीप्तिमान रश्मियों से उसमें एक प्रकार की गुणवत्ता का संचार कर देता है। कवि की वाणी का स्पर्श पाकर साधारण भावों में भी असाधारण चमत्कार आ जाता है। कवि की कल्पना और अनुभूति के द्वारा सांसारिक वस्तुओं का रूपांतरण हो जाता है। उसमें नवीन आकर्षक, नवीन आभा और नवीन सौंदर्य उपस्थित हो जाता है। परस्पर विरोधी पदार्थों में भी एक प्रकार का सामंजस्य स्थापित हो जाता है। अंधकार और प्रकाश, असत और सत, जड़ और चेतन में परस्पर स्पंद स्थापित हो जाता है। कविता द्वारा आत्मा अपने संकुचित क्षेत्र से निकलकर व्यापक क्षेत्र में प्रवेश करती है। मनुष्य की चित्तवृत्तियों से तामसिकता का तिरोभाव हो जाता है और सात्विकता का आविर्भाव हो जाता है। फलतः जड़ चेतनमय अखिल विश्व एक ही रागात्मक संबंध सूत्र में बंध जाते हैं। बात की जाए इस अंश की विशेषताओं की, तो इसकी पहली विशेषता है कविता की परिभाषा देकर उसके असीम प्रभाव का उद्घोषण किया गया है। दूसरा, प्रभाव जी प्रसाद जी द्वारा दी गई कविता की परिभाषा शुक्ल जी द्वारा दी गई इस परिभाषा से बहुत मेल खाती है। कविता वह साधन है जिसके द्वारा हमारे शेष सृष्टि के साथ रागात्मक संबंध की रक्षा और निर्वाह होता है। तीसरा, काव्यानंद ब्रह्मानंद सरोवर है। इसकी व्यंजना प्रसाद ने स्वर्गीय शब्द का प्रयोग करके कराई है।
स्कंदगुप्त नाटक का चौथा महत्वपूर्ण काव्यांश है, अमृत के सरोवर में स्वर्ण कमल खिल रहा था, भ्रमर वंशी बजा रहा था, सौरभ और पराग की चहल पहल थी। सवेरे सूर्य की किरणें उसे चमकने, उसे चूमने को लौटती थी। संध्या में शीतल चांदनी उसे अपनी चादर से ढक देती थी। उस मधुर सौंदर्य, उस अति निंद्रिय जगत की साकार कल्पना की ओर मैंने हाथ बढ़ाया था, वही स्वप्न टूट गया। बात करते हैं इस अंश के प्रसंग की। मातृगुप्त अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए विख्यात कश्मीर का निवासी है। कश्मीर में उसने अपनी प्रिया के साथ कुछ रस भरे दिन व्यतीत किए थे। अतीत में उन मधुर दिनों की स्मृति अब भी जब कभी उसके मानस पटल पर उभर उभर जाती है तो उसके चित्त को कचोटने लगती है। कभी-कभी दिवा सपनों स्वप्नों में लीन होकर वह स्फुट स्वर में उन दिनों के गद्य पद्यमय गीत गाने लगता है। प्रस्तुत पंक्तियों में वह सम्मोहन की सी स्थिति में अपने हृदयगारों को व्यक्त करते हुए कहता है। अब हम इस अंश की व्याख्या देखेंगे। वह कहता है, एक सरोवर था जिसमें जल के स्थान पर अमृत भरा था। उस सरोवर में स्वर्ण कमल विकसित हो रहा था और उस सुनहरे कमल पर भ्रमर मधुर गुंजार कर रहा था। चारों ओर सौरभ के कण वातावरण में व्याप्त हो रहे थे। उषा के समय आकाश मंडल की लालिमा और रात के समय चांदनी उस स्वर्ण कमल को आच्छन्न कर लेती थी। चारों ओर आनंद ही आनंद था। मैंने भी मन में ऐसे ही आनंद लोक की कल्पना की थी, ऐसे ही मधुर सौंदर्य को पाने की कामना की थी, किंतु निद्रा भंग होते ही जैसे स्वप्न टूट जाता है, वैसे ही मेरी मधुर कल्पना धराशायी हो गई और मेरी समस्त आशा आशंकाएँ नष्ट हो गई। बात करें इस अंश की विशेषताओं की, तो इसकी पहली विशेषता है पंक्तियों में गद्य गीत की सी काव्यमयता एवं भावपूर्णता है। दूसरा, कवि ने जीवन में कुछ ऐसा वैसा ही रस था जैसे उक्त सरोवर के दृश्य में चित्रित है। तीसरा, वहाँ स्वप्न टूट गया में निराशा, विषाद आदि भावों की व्यंजना अत्यंत स्पष्ट है। स्कंदगुप्त नाटक का पांचवा महत्व स्कंदगुप्त नाटक का पांचवा महत्वपूर्ण अंश है, उस हिमालय के ऊपर प्रभात सूर्य की सुनहरी प्रभा से आलोकित बर्फ पर पीले पोखराज का सा एक महल था। उसी से नवनीत की पुतली झांककर विश्व को देखती थी। वह हिम की शीतलता से सुसंगठित थी। सुनहरी किरणों को जलन हुई, तप्त होकर महल को गला दिया। पुतली, उसका मंगल हो, हमारे अश्रु की शीतलता उसे सुरक्षित रखे। कल्पना की भाषा के पंख गिर जाते हैं। मौन नीड़ में निवास करने दो, छोड़ो मत मित्र। बात करें इस अंश के प्रसंग की। यह पंक्तियाँ प्रसाद जी द्वारा रचित स्कंदगुप्त नाटक के प्रथम अंक के तृतीय दृश्य से ली गई हैं। कवि मातृगुप्त की अपनी भावी प्रिय के प्रति असीम आसक्ति है। इसी आसक्ति को यहाँ अभिव्यक्ति प्रदान की गई है। इस अंश की व्याख्या है, गिरिराज हिमालय ने धरा के नीचे छिपे सोए धीरे धीरे सुलगते ज्वालामुखियों और उनके ताप को अपनी बर्फ की मोटी मोटी चादरों के नीचे छिपा रखा है। उषाकाल के समय जब प्रातःकालीन सूर्य की सुनहरी किरणें हिमालय की ओर श्वेत हिमाच्छन्न चोटियों पर पड़ती थी तो एक मनमोहक दृश्य उपस्थित हो जाता था। लगता था कि प्रकृति ने वहाँ पीले पुखराज रत्नों से कोई भव्य प्रसाद निर्मित कर दिया है। कवि कल्पना करता है कि उसकी प्रेयसी उसी प्रसाद में निवास करती है। उसके अंग प्रत्यंग नवगीत से भी अधिक कोमल थे। वह उस महल के झरोखों से नीचे स्थित घाटियों तथा समतल मैदानों को देखती थी। उसका सौंदर्य, संपर्क तथा मधुर स्पर्श हिम की तरह ही शीतल तथा सुखदायक थे। कवि पुनः अनुमान लगाता है कि उसकी प्रेयसी ने इन गुणों को देखकर सूर्य को ईर्ष्या हुई और उसी ईर्ष्या के कारण उसने अपनी तापदायक किरणों से उस महल को जलाकर भस्म कर दिया।
उसे विलास करने वाली अपनी प्रेयसी के अस्तित्व के प्रति चिंतित होकर कवि अपने प्रति मंगल कामना प्रकट करता है और कहता है, भगवान उसे सुरक्षित रखे, मेरे आंसुओं की तरलता उसे सूर्य के प्रखर ताप से बचाए रखे। कुमारदास ने इस आग्रह पर कि वह कश्मीर के संबंध में और भी बताए, मातृगुप्त कहता है, अपनी मातृभूमि कश्मीर के सौंदर्य का स्मरण कर अनेक भाव, अनेक विचार उठते हैं। कल्पना ऊंची ऊंची उड़ान भरती है। बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, नाना प्रकार से उसकी प्राकृतिक सुषमा का वर्णन करना चाहता हूँ, पर वह सौंदर्य अनिर्वचनीय है। अतः कवि कल्पना भी उसका चित्रण करने में स्वयं को पंगु तथा असमर्थ पाती है। मेरी लेखनी मूक हो जाती है, अतः आग्रह मत करो, मुझे अतीत की मधुर स्मृतियों में खो जाने दो। मैं चुपचाप कुछ क्षणों पर अतीत की मधुर मोहक स्मृतियों में लीन हो जाना चाहता हूँ। बात करें इस अंश की विशेषताओं की, तो इसकी पहली विशेषता है काव्यात्मक अलंकृत भाषा, जो वक्ता मातृगुप्त के अनुरूप है। दूसरा, रूपक तथा मानवीकरण अलंकार है। बात करें इस नाटक के छठे महत्वपूर्ण अंश की, वह है एक गतिशील जगत में परिवर्तन पर आश्चर्य, परिवर्तन रुका कि महापरिवर्तन प्रलय हुआ। परिवर्तन ही सृष्टि है, जीवन है, स्थिर होना मृत्यु है, निश्चेष्ट शांति मरण है, प्रकृति क्रियाशील है। समय पुरुष और स्त्री की गेंद लेकर दोनों हाथ से खेलता है। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग की समष्टि अभिव्यष्टि की कुर्सी है। पुरुष उछाल दिया जाता है, उत्प्रेक्षण होता है, स्त्री आकर्षण करती है। यही जड़ प्रकृति का चेतन रहस्य है। बात करें इस अंश के प्रसंग की, तो मातृगुप्त को जब इस बात पर विश्वास नहीं होता कि सम्राट कुमारगुप्त के साम्राज्य में भी परिवर्तन उपस्थित हो सकता है, तो धातुसेन उसे समझाते हुए कहता है कि अब हम इस अंश की व्याख्या देखेंगे, जिसमें धातुसेन कहता है कि तुम अभी सीधे साधे युवक हो, तुम जीवन और जगत के रहस्यों से सर्वथा अनभिज्ञ हो। परिवर्तन का नाम सुनकर तुम आश्चर्यान्वित हो गए। परिवर्तन तो प्रकृति का अटल नियम है, शाश्वत सत्य है। परिवर्तन का अभाव का अर्थ है नदी की उजस धारा के समान आगे बढ़ने वाला जगत।
जगत का अर्थ है निरंतर क्रियाशील एवं कर्मरत। जहाँ गति और कर्म रुका कि भयंकर प्रलय आरंभ हुआ। कर्महीन नर जीवित होते भी मातवित है। बिना कर्म के जगत और जीवन की स्थिति ही संभव नहीं है। कर्म श्रृंखला निरंतर चलती रहती है। समस्त प्रकृति क्रियाशील है। पशु पक्षी, वृक्ष पौधे, नदी नाले सभी किसी न किसी कर्म में संलग्न हैं। नर और नारी इस सृष्टि के विकास के दो मूल सूत्र हैं। दोनों के मेल से सृष्टि का विकास और प्रसार होता है, किंतु ये दोनों पूर्ण स्वतंत्र नहीं हैं। इस पर देश काल का नियंत्रण रहता है। सृष्टि के विकास की प्रेरणा से प्रेरित होकर नर नारी अपने भीतर निहित सृष्टि के बीज को व्यक्त करते हैं। नर नारी के पारस्परिक कर्म का प्रकाशन है यह समूचा संसार। समय खिलाड़ी है तथा स्त्री पुरुष गेंद, खेलने का साधन, लक्ष्य प्राप्ति का माध्यम। संसार का रहस्य समझने के लिए यह आवश्यक है कि पुरुष स्त्री के पारंपरिक संबंधों का रहस्य समझा जाए। पुरुष स्वभावतः उत्थानोन्मुख होता है। प्रगति पथ पर अग्रसर होना उसका परम लक्ष्य है। स्त्री का आकर्षण उसे अपने लक्ष्य में सिद्ध प्राप्त करने के लिए बाधक होता है। स्त्री के मोह में पड़कर वह कर्तव्य अकर्तव्य का विवेक खो बैठता है। इस प्रकार यद्यपि प्रकृति व्यक्त रूप में जड़ है, तथापि स्त्री पुरुष के युग्म में उसकी क्रिया शक्ति व्यक्त होती है। स्त्री और पुरुष की क्रिया प्रक्रिया द्वारा जड़ता में भी चेतनता का संचार हो जाता है। यही जड़ प्रकृति का चेतन रहस्य है। बात करें इस अंश के विशेषताओं की, इसकी पहली विशेषता है प्रसाद जी ने धातुसेन के स्त्री पुरुष विषयक विचारों के माध्यम से सृष्टि का सनातन रहस्य बताने के साथ साथ कुमारगुप्त की प्रगति में अनंत देवी की विलास मदिरा द्वारा उपस्थित अवरोध का भी संकेत किया है। दूसरा, स्त्री के संबंध में प्रसाद जी का उक्त दृष्टिकोण आंशिक रूप से ही सत्य है। वह पुरुष को मोहित करती है और प्रेरित भी। यहाँ धातुसेन का लक्ष्य अनंत देवी जैसी नारी की ओर है, अतः उसका यह कथन उपयुक्त ही है।
तीसरा, परिवर्तन प्रकृति का अटल नियम है। इसे कवि प्रसाद ने कामायनी तथा पंत ने अपनी प्रसिद्ध कविता परिवर्तन में स्पष्ट किया है। चौथा, यही जड़ प्रकृति का चेतन रहस्य है। इस वाक्य में निहित भावधारा को प्रसाद जी ने कामायनी में भी कई स्थलों पर व्यक्त किया है। फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक यहीं ख़त्म होता है, जिसमें हमने स्कंदगुप्त नाटक के कुछ महत्वपूर्ण अंशों की व्याख्या करी। आगे के महत्वपूर्ण अंशों की व्याख्या हम इसी वीडियो के पार्ट टू, पार्ट थ्री और पार्ट फोर में करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.